दोस्तों, hindikibindi चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप सभी के लिए प्रैक्टिस टेस्ट तीन लेकर आई हूँ, जिसमें आपको कुछ और प्रश्न उत्तर जो है हमारे रह गए थे प्रैक्टिस टेस्ट टू में, जो आज हम कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पे हम चल रहे थे कालक्रम अनुसार प्रश्न उत्तरों को देख रहे थे। तो देखिए, प्रैक्टिस टेस्ट के लिए मैंने आप सभी को प्लेलिस्ट तैयार करके दे दिया है, तो आप सभी जो है प्रैक्टिस टेस्ट उसमें जाके देख सकते हैं। सारे प्रैक्टिस टेस्ट आपको एक साथ मिल जाएंगे। तो यहाँ सारे प्रैक्टिस टेस्ट आपको एक साथ मिल जाएंगे, तो आप सभी जो है प्लेलिस्ट चेक कर लीजिएगा। तो चलिए, हमारा पहला प्रश्न है, कालक्रम के आधार पर निम्नलिखित उपन्यासों का सही अनुक्रम क्या है? तो देखिए, इसमें सबसे पहले जो आएगा वो है आदर्श दंपति, फिर अंगूठी का नगीना, फिर अधखिला फूल और फिर वरदान। तो ऑप्शन बी जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, इन पत्रिकाओं का प्रकाशन वर्ष के अनुसार सही क्रम क्या है? तो देखिए, प्रकाशन वर्ष के अनुसार जो है इनका क्रम अधिकतर पूछा जाता है। सबसे पहले इसमें आएगा सरस्वती पत्रिका, फिर इंदु, फिर माधुरी और फिर हंस। चलिए आगे के प्रश्न देखते हैं। रचना काल के अनुसार निम्नलिखित कहानियों का सही अनुक्रम क्या है? देखिए, सबसे पहले कहानी आएगी पर्दा, फिर लॉटरी, फिर वापसी और फिर तिरिच। अगला प्रश्न है, कालक्रम अनुसार निम्नलिखित सिद्धांतों का सही अनुक्रम क्या है? तो देखिए, सिद्धांत सबसे पहले कौन सा आया था? तो काव्य भाषा सिद्धांत, फिर फैंटेसी, फिर मूल्य विघटन और फिर निर्व्यक्तता का सिद्धांत। तो ऑप्शन सी जो है इसका सही उत्तर है। अगला है, चरण, चरण में वर्णों का वर, वर्णों, वर्णों आरोही संख्या के आधार पर इन वार्णिक छंदों का सही अनुक्रम क्या है? तो किसमें कितने जो है छंद होते हैं इसके आधार पर इनका अनुक्रम लगाना है। तो सबसे पहला इसमें आएगा भुजंग प्रयात, फिर मालिनी, फिर सवैया और फिर धनाक्षरी। अब यहाँ पे अगला प्रश्न है, दिनकर जी की रचनाओं को जो है क्रमानुसार लगाना है। तो यहाँ पे सबसे पहला जो आएगा वो है दिनकर जी की रचनाओं में सबसे पहला है सामधेनी, फिर इतिहास के आंसू, फिर दिल्ली और फिर परशुराम की प्रतीक्षा। अगला है, रीतिकालीन कवियों का कालक्रम अनुसार सही अनुक्रम क्या है? तो इसमें सबसे पहले जो कवि आएंगे वो है बिहारी, फिर मतीराम, फिर देव और फिर भूषण।
अगला जो क्रम है वो हमारी रचनाओं से संबंधित है। रचनाओं का सही अनुक्रम क्या है? तो इसमें सबसे पहले नाम आएगा पद्मावत, फिर मधुमालती, फिर चित्रावली और फिर अनुराग बासरी। ये सूफी काव्य <clears throat> जो है आपको क्रमानुसार लगाने थे। अब यहाँ पे आलोचकों को जो है क्रमानुसार लगाना है कि कौन सा आलोचक कब आएगा। तो देखिए इसमें सबसे पहला नाम रामस्वरूप चतुर्वेदी, फिर विजयदेव नारायण शाही और फिर लक्ष्मीकांत वर्मा और फिर डॉक्टर देवराज। अब यहाँ पे अगला प्रश्न है, प्रकाशन वर्ष के आधार पर निम्नलिखित यात्रा वृत्तांतों का सही क्रम क्या है? तो सबसे पहले एशिया के दुर्गम भूखंडों में, फिर यात्रिक और फिर अप्रवासी की यात्राएं और सबसे लास्ट में जो है यात्रिक आएगा। तो यहाँ पे आलोचकों को उनके क्रमानुसार जो है लगाना है। तो जिसमें सबसे पहला नाम डॉक्टर, इसमें सबसे पहला नाम जो आएगा रामस्वरूप चतुर्वेदी जी का, फिर विजयदेव नारायण शाही का, फिर लक्ष्मीकांत वर्मा और फिर डॉक्टर देवराज का। देखिए मैंने आप सभी को UPHESC में जितने भी आलोचक, लेखक, कवि जितनी की भी रचनाएं दी गई है सबका क्रमानुसार जो है मैंने आप सभी को करवा दिया था। उनके जीवन वर्ष को मैंने आप सभी को बता दिया था कि कब कौन सा आएगा, और मैं एक बार और करवा दूंगी अगर आप सभी को ये नोट्स नहीं मिला हो। चलिए अगला प्रश्न जो है वो यहाँ पे <clears throat> यात्रा वृत्तांतों का सही अनुक्रम था। तो इसमें जो उत्तर है देखिए इसका सबसे पहला आएगा एशिया के दुर्गम भूखंडों में, फिर चीड़ों पर चांदनी, फिर अप्रवासी की यात्राएं और फिर यात्रिक। यहाँ से फिर आपके स्थापना और तर्क वाले प्रश्न जो है शुरू हो जाते हैं। तो पहला है, नारी चेतना की प्रामाणिक अभिव्यक्ति लेखिकाएं ही कर सकी है, तो ये कथन सही है। अगला है, क्योंकि लेखिकाएं मुक्त भोगी नहीं होती है, तो ये कथन गलत है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। अगला है यहाँ पे स्थापना और तर्क से संबंधित गुण मुख्य रूप से रस के धर्म नहीं है, तो ये कथन जो है गलत है। दूसरा है, क्योंकि इन्हें गौण रूप से शब्दार्थ के सभी धर्म नहीं माना जाता है, तो दोनों ही कथन इसके गलत हो जाएंगे।
तो ए और आर जो है दोनों ही गलत है। चलिए अगला प्रश्न है, रहस्यवादी कविताओं में सबसे अधिक विरक्तिजनक दो बातें होती है, भावों में सच्चाई का अभाव और व्यंजना की कृत्रिमता। <coughs> तो ये सही है। दूसरा है कि क्योंकि भावों का संबंध विशुद्ध आध्यात्म से होता है, तो ये कथन गलत है, तो इसका ऑप्शन बी जो है सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न लेते हैं, भूषण चौहान के दरबारी कवि थे, तो ये कथन जो है गलत है क्योंकि वे उनके सखा और मंत्री थे। तो दोनों ही कथन जो है यहाँ गलत हो जाते हैं, तो ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं, रीति काव्य कलात्मक है, तो ये कथन क्या है? सही है। उसमें भाव की अभिव्यक-, अपेक्षा अभिव्यक्ति पक्ष प्रधान होता है, तो यहाँ दोनों ही कथन इसके सही है। अब यहाँ पे कथनों को उनके लेखकों के साथ जो है सुमेलित करना है। तो यहाँ पे पहला है बैर क्रोध का अचार या मुरब्बा है, ये बात किसने कही है? शुक्ल जी के द्वारा कही गई है। अधिकार सुख कितना मादक और सारहीन है, ये किसका है? प्रसाद जी का। अगला है निज भाषा उन्नति है सब उन्नति को मूल, भारतेंदु हरिश्चंद्र। मर्द साठे पर पाठे होते हैं, प्रेमचंद का कथन है। चलिए यहाँ पे ये हो गया। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित पंक्तियों को उनके सही अलंकारों के साथ सुमेलित करना है। तो पंक्तियों को अलंकारों से सुमेलित करना है। मुख नहीं चंद्रमा है, तो ये कौन सा अलंकार है? तो ये हो गया अपनुति अलंकार। अगला है मुख तो चंद्रमा ही है, ये क्या है? रूपक है, क्योंकि मुख को क्या है? आरोप लगाया है। अगला है मुख देखकर चाँद का आभास हुआ, तो आभास होना भ्रांति हो गई, तो भ्रांतिमान अलंकार। मुख है कि चाँद, तो यहाँ पे संदेह हो रहा है कि ये मुख है या चाँद है, तो यहाँ पे ये इस प्रकार से इसका मिलान हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न लेते हैं, निम्नलिखित ग्रंथकारों को उनके ग्रंथों के साथ सुमेलित करना है। तो यहाँ पे पहला हो जाएगा साहित्य की परख, ये किसका है? शिवदान सिंह चौहान। आ, आत्मनेपद किसका है? अज्ञेय जी का। नई कविता विलायती संदर्भ, ये है मुक्तिबोध जी का। हिंदी साहित्य का आधा इतिहास सुमन राजे। चलिए आगे जो है वो है निम्नलिखित कहानीकारों को उनकी कहानियों के साथ सुमेलित करना है। तो यहाँ पे निर्मल वर्मा की कहानी कौन सी है? आ, लंदन की एक रात। मार्कंडे मार्कंडे की रचना है हंसा जाई अकेला। उदय प्रकाश की रचना है टेपचू और शेखर जोशी कोसी का घटवार। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित बोलियों को उनके बोली क्षेत्र से मिलान करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आ, तो उनके बोली क्षेत्रों से तो बांगड़ू कहाँ की है? दिल्ली की है। भोजपुरी कहाँ की है? तो भोजपुरी आपको कहाँ साइड में मिलती है? छपरा साइड में। कुमाऊनी अल्मोड़ा और खड़ी बोली मेरठ साइड में मिल जाती है। आगे प्रश्न है, निम्नलिखित पंक्तियों को उनके कवियों के साथ मिलान करना है, ठीक है। विचलित होने का देखता नहीं देखता मैं कारण, ये किसका है? निराला जी का है। अगला है, सिंहासन खाली करो जनता आती है दिनकर, बहुत दिनों तक चूल्हा रोया धर्म नागार्जुन, और टूट टूट कर बिखर चुकी मर्यादा धर्मवीर भारती। अगला है, निम्नलिखित ग्रंथकारों को उनके ग्रंथों से जो है मिलान करना है। तो रसमंजरी किसकी है? नंददास की। साहित्य लहरी सूरदास की। हित तरंगिनी किसकी है? कृपाराम की। और कीर्तिलता विद्यापति की रचना है। चलिए आगे प्रश्न देखें। तो यहाँ भी ग्रंथकारों को उनके ग्रंथकारों से मिलान करना है ग्रंथों को। तो यहाँ पे बायोग्राफी लिटरेरिया कॉलरिज की है, एस्थेटिक्स क्रोचे की है, एडवर्टीजमेंट ये किसकी है? वर्ड्सवर्थ की है, और साइंस एंड पोइट्री किसकी है? आई ए रिचर्ड्स की है। अब निम्नलिखित पात्रों को उनके नाट्य कृतियों के साथ मिलान करना है। तो स्कंदगुप्त कौन से नाटक का है? स्कंदगुप्त का पात्र कौन है? आ? हाँ, प्रपंच बुद्धि। कोणार्क, विशु, आषाढ़ का एक दिन, विलोम और सूर्य की पहले किरण से लेके, तो इसका शीलवती उत्तर हो जाएगा। आगे प्रश्न है, निम्नलिखित नाटकों को उनके नाटककारों से मिलान करना है। कोर्ट मार्शल किसका है? स्वदेश दीपक का है। इतिहास चक्र दया प्रकाश सिन्हा का है। अन्वेषक प्रताप सहगल का है। ईला प्रभाकर श्रोत्रिय की रचना है। अगला है इतिहास निम्नलिखित कृतियों को उनके कृतिकारों से जो है मिलान करना है। <coughs> सॉरी, तो यहाँ पे राम कमल राय, इनकी रचना कौन सी है? आ, इनकी रचना है स्मृतियों का शुक्ल पक्ष। मधुरेश याद जो आईना है। विश्वनाथ त्रिपाठी नंगा तलाई का गांव और विवेकी राय मेरे सुहृदय श्रद्धे। आगे फिर अगला प्रश्न लेते हैं। निम्नलिखित कहानियों को उनके कहानीकारों से जो है मिलान करना है। काले हाशिए पर, तो काले हाशिए पर किसकी रचना है? हाँ, डॉक्टर एन सिंह की। चार इंच की कलम ये किसकी रचना है? कुसुम योगी की। रक्त बीज ये किसकी रचना है? सत्यप्रकाश की। और आवाज़ें ये किसकी है? मोहनदास नैमिष राय की है। अगला है निम्नलिखित आत्मकथाओं को उनके आत्मकथाकारों से मिलान करना है। हादसे किसकी रचना है? रमणिका गुप्ता की। हादसे रमणिका गुप्ता। मुर्दहिया तुलसी राम की। मेरी पत्नी और भेड़िया धर्मवीर और तिरस्कृत सूरजपाल चौहान की रचना है। आगे प्रश्न है, निम्नलिखित समीक्षात्मक कृतियों को उनके लेखकों के साथ जो है सम्मिलित करना है। तो उपनिवेश में स्त्री प्रभा खेतान की है, खुली खिड़कियां मैत्रेयी पुष्पा की, दुर्ग द्वार पर दस्तक कात्यायनी की, औरत के लिए औरत नासिरा शर्मा की रचना है। चलिए अगला प्रश्न है यहाँ पे, भाषाओं को उनके भाषा परिवारों के साथ, देखिए प्रश्न कैसा भी पूछा जाता है, तो यहाँ पे भाषाओं को उनके भाषिक परिवारों से जो है मिलान करना है। तो इटालियन भारोपीय परिवार, कोलामी द्रविड़ परिवार, अनामी चीनी परिवार, मय मय क्या है? सुडानी सॉरी अमेरिकी परिवार। तो ये कुछ इस प्रकार से इसका मिलान हो जाएगा। ये ऑप्शन में नहीं है, ये मिलान में नहीं है। तो ये हमारे बाकी के आगे के प्रश्न थे जो आपको कंप्लीट कराने थे। प्रैक्टिस टेस्ट टू का आगे का प्रैक्टिस टेस्ट थ्री था ये। और इसी प्रकार से मैं आपको आगे भी और प्रैक्टिस टेस्ट करवाऊंगी। तो ये सारे कैसे लगे आपको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ प्रश्न पत्रों का सिलसिला इसी प्रकार से जारी रहेगा। धन्यवाद।